नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इन्फिनिटी नॉलेज में। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही होगा, अमेरिका ने दो ट्रिलियन डॉलर का आर्थिक पैकेज अनाउंस किया है। तो क्या है ये न्यूज़, आइए इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। जो बाइडन वर्ल्ड के सबसे शक्तिशाली देश के राष्ट्रपति पद की शपथ लेंगे, लेकिन ट्रंप के समर्थकों द्वारा हिंसा के कारण वॉशिंगटन में पच्चीस हज़ार सैनिकों की तैनाती की गई है। अमेरिका में राष्ट्रपति शपथ ग्रहण समारोह बहुत अच्छे से मनाया जाता है, लेकिन इस बार कोरोना की वजह से शपथ ग्रहण समारोह थोड़ा फीका ज़रूर देखने को मिलेगा, लेकिन फिर भी ये बड़े पैमाने पर होगा। दुनिया का सबसे शक्तिशाली देश सर से पैर तक कर्ज में डूबा हुआ है, क्योंकि बाइडन ने सत्ता में आने के साथ ही कोरोना से लड़ने के लिए दो बाइडन सरकार ने इस नए आर्थिक पैकेज का इस्तेमाल कोरोना से लड़ने, लोगों को टीका लगवाने और छोटे व्यापारियों की आर्थिक मदद देने और कम आय वाले लोगों को पैसे से मदद की जाएगी और लोगों की मुश्किलों को हल। इस बड़े कर्ज को अमेरिका में भारतीय रिजर्व बैंक जैसे वित्तीय संस्था फेडरल बैंक फाइनेंस करेगा। बाइडन के इस आर्थिक पैकेज के ऐलान के साथ ही कर्ज में डूबे अमेरिका पर आर्थिक बोझ बढ़ेगा। बाइडन के ऐलान किए गए पैकेज को अगर जोड़ दें तो सिर्फ नौ महीने में आर्थिक पैकेज के जरिए अमेरिका सरकार अपने लोगों को साढ़े तीन अरब डॉलर अब तक खर्च कर चुकी है। राष्ट्रपति के लिए चिंता की बात यह भी है कि कोरोना महामारी के दौरान बड़े आर्थिक पैकेज दिए जाने के बाद भी वहां की विकास दर कमज़ोर ही हुई है। कोरोना की वजह से बाज़ारों में मंदी है, लेकिन अमेरिका में कोरोना रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। वहां पर प्रतिदिन लगभग चार हज़ार नए केस सामने। आर्थिक विशेषज्ञों के अनुसार दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाले देश अमेरिका का राष्ट्रीय कर्ज 27 ट्रिलियन डॉलर है, जबकि इस साल उसकी जीडीपी इक्कीस दशमलव चवालीस ट्रिलियन डॉलर की थी। देखा जाए तो अमेरिका की कुल आबादी 32 करोड़ की है। अगर इस कर्ज को प्रति व्यक्ति बांट दिया जाए तो प्रति व्यक्ति साढ़े तेईस हज़ार डॉलर का कर्ज है। कहा यह भी जा रहा है कि ट्रंप ने देश के राष्ट्रीय कर्ज को कम करने का वादा किया था।